नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, अंग्रेजी में एक कहावत है, a picture is worth a thousand words. दोस्तों, आज भी मैं आपको एक तस्वीर दिखाऊंगा। ये वही तस्वीर है जो सोशल मीडिया में बड़ा वायरल हो रहा है। इतना ही वायरल हो गया है कि अब इंटरनेशनल जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट भी इस पर कमेंट करने लगे हैं। तो अगर आप तस्वीर को ध्यान से देखें तो आपको मालूम है एससीओ समिट चल रहा है, जिसमें अलग-अलग डिफेंस मिनिस्टर्स भारत में आए हुए हैं अलग-अलग देशों के। तो उसी में, उसी में अगर आप देखें तो भारत के डिफेंस मिनिस्टर श्री rajnath singh ji Kazakhstan के काउंटर पार्ट से मिलते हैं, उनसे हाथ मिलाते हैं। सेम गोज विद ईरान, उनसे भी हाथ मिलाते हैं और काफी वार्मली आप देख सकते हैं दोनों मिल रहे हैं। तजिकिस्तान के साथ भी वैसे ही हाथ मिलाते हैं। पर दोस्तों, जब बात आती है China की तो नमस्ते कर दिया जाता है, यानी कि साफ-साफ शब्दों में कहे तो कोल्ड शोल्डर दिया जा रहा है China को। दोस्तों, ये बात बड़ी अगर आप देखें तो विपरार्थक है, विपरीत है जो China का वर्जन है। अगर हम ग्लोबल टाइम्स में 3 दिन पुराना न्यूज आर्टिकल पढ़ें तो वो कह रहा है China India border issues shifting from stand off to normalised management. और इस पूरे आर्टिकल में वो चाइनीज थिंक टैंक्स को कोट करता है और चाइनीज वर्जन जो है विद रिस्पेक्ट टू LAC उसको कोट करता है, जो कि कहना चाह रहा है कि अब india china के बीच में जो LAC मुद्दा है वो ठंडा हो चुका है और अब दोनों देश मिलकर इसको नॉर्मल तरीके से मैनेज कर ले रहे हैं। पर यदि यही बात होती तो क्या इंडिया इस प्रकार का कोल्ड शोल्डर देता? दैट टू कपल्ड विद जो बातें इंडिया ने कही हैं। इंडिया ने कहा है कि LAC मुद्दा जब तक रिजॉल्व नहीं हो जाएगा, rajnath singh ji ने कहा कोई इंप्रूवमेंट नहीं होने वाला भारत चीन संबंध में। इसके सिवा और भी आप देखें तो कठोर बातें rajnath singh ji ने कही हैं। उन्होंने कहा जो पीएलए ने किया है LAC पर, उससे पूरा का पूरा इंडिया और China, भारत और चीन के बीच में जो बायलैटरल संबंध है वो पूरे तरीके से कहीं ना कहीं एक जीरो से स्टार्ट होने वाले हैं। टोटली आज तक जितना भी डेवलपमेंट हुआ है इंडो china relations में वो पूरे तरीके से खत्म हो चुका है। तो क्यों हमें इस प्रकार से दो अलग-अलग वर्जन सेम स्टोरी का देखने मिल रहा है? आज की क्लास में इसी पर चर्चा करेंगे। तो आइए क्लास स्टार्ट करते हैं। पर इससे पहले आगे बढ़े आपको बता देता हूं, pathfinder बैच बस 30 अप्रैल तक ही, बस 2 दिन बच रहा है दोस्तों। 7,999 रुपए में मिल रहा है। इसमें आपको 900 से अधिक घंटे हैं लाइव क्लासेस के। 1 जून से बैच स्टार्ट हो रहा है। एक्सपर्ट्स के द्वारा बनाया गया बैच है, एक्सट्रीमली लो कॉस्ट बैच है। आप देख सकते हैं pathfinder की जो टीम है वही आपको हैंड होल्ड करेगी, गाइड करेगी और आपको पढ़ाने वाली है। तो दोस्तों कंप्लीट प्रीलिम्स, मेंस, Interview सब कुछ हम प्रिपेयर करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, जल्दी से जाना है, जाके एनरोल करना है, क्योंकि 30 अप्रैल के बाद ये कीमत बढ़ जाएगी। और उसके बाद टेस्ट सीरीज, मेंस, ये सब हम इंक्लूड कर रहे हैं, लेकिन आपको ज्यादा कीमत पर सब कुछ मिलेगा। तो ये मौका को अपने हाथ से जाने ना दें। आपको मालूम है pathfinder का मतलब है क्वालिटी कोर्स हम प्रोवाइड करते हैं, वही क्वालिटी हम प्रोवाइड करने वाले हैं। जो बच्चे प्रीलिम्स क्लियर करेंगे उनको मेंस में हम मेंटरशिप भी देंगे, Interview में भी वैसे ही गाइडेंस देंगे अगर आप एग्जाम क्लियर करते हैं मेंस के बाद भी। तो, तो मेक श्योर 30 अप्रैल के पहले एनरोल कर लें। समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, 13 मई को है। UPSC CSE के एग्जैक्ट पैटर्न पे, GS भी सीसैट पे सेम टाइमिंग को फॉलो कर रहे हैं और 1 लाख का प्राइजेस भी है। तो नल-, जल्दी से जाएं, जाके एनरोल कर लें। आप लोग पूछ रहे हैं कहाँ पे एनरोल करना है, तो देखिएगा कमेंट में जाके पिंड कमेंट मिलेगा, वैसे ही वीडियो का डिस्क्रिप्शन होता है, डिस्क्रिप्शन पर भी जाएं और वहां पर भी जाके दोनों जगह पे कहीं भी जाएं आपको लिंक्स मिल जाएंगे। लिंक्स को क्लिक करेंगे आप सीधा का सीधा जाके pathfinder बैच में एनरोल कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं। Use the code PATH, path, जो कि pathfinder का शॉर्ट है। दोस्तों न्यूज में क्या है? दोस्तों न्यूज में है China के defence minister general Li Shangfu आए हुए हैं भारत में under SCO summit. Galwan clash के बाद ये पहला चीनी डिफेंस मिनिस्टर का मीटिंग है, पहली बार वो भारत आ रहे हैं उसके बाद से। तो दोस्तों उसी में डिफेंस मिनिस्टर rajnath singh ji ने उनके साथ लद्दाख, eastern Ladakh में जो बॉर्डर डिस्प्यूट वाला इशू चल रहा है उस मुद्दे को उठा दिया है। उन्होंने कहा, जनरल ली शांगफू को कहा कि जो एग्जिस्टिंग अग्रीमेंट्स को आपने वायलेट किया है उसके साथ india china के बीच में जितने भी bilateral संबंध थे वो सब खत्म कर दिए आपने, भरोसा खत्म हो चुका है। और आपको वो भी एक फर्दर हिदायत भी दे दिए। आपको बता देता हूं, उन्होंने कहा कि जो india china के संबंध हैं यदि आप चाहते हैं वो मजबूत हो तो वो तभी होंगे जब आप बॉर्डर पे पीस एंड ट्रैंक्विलिटी मेंटेन करें, यानी शांति हो बॉर्डर पे तो ही india china बाकी सेक्टर्स में भी संबंध को मजबूत कर पाएगा। दोस्तों यहाँ पे इश्यू क्या है आपको बता देता हूं। इंडिया और China दोनों के बीच में eastern Ladakh को लेके दोनों साइड्स में डिस्प्यूट चल रहा है। 4 राउंड्स ऑफ disengagement हो चुका है। उसके बावजूद भी अगर आप देखें, आपको कुछ लोकेशंस दिखा देता हूं मैं, तो यहाँ पे देखिए गालवान वैली वाला ये रीजन है। वैसे ही आप देखिए दीपसांग प्लेन्स है, ये दौलत बेग ओल्डी डीबीओ कहा जाता है वो रीजन है। यहाँ पे गोगरा है, उसी के पास में हॉटस्पॉट है, हॉट स्प्रिंग्स है, गोगरा एंड हॉट स्प्रिंग्स है। फिर आप ले है, डारबुक है, यहाँ पे चूमर है, दिस इज डेमचोक। तो अब जब आपने सारे ये लोकेशंस देख लिए तो इनको याद भी रखिएगा। और अब आगे देखते हैं। तो इसी में दोस्तों उन्होंने ऐसा हमें देखने मिल रहा है कि गालवान वैली, पैंगोंगसो, पैंगोंगसो लेक कौन सा है, ये वाला जो आप लेक देख रहे हैं यहाँ तक ऐसे, दिस इज पैंगोंगसो लेक जो कि आप नीले रंग में देख रहे हैं। तो इन रीजन में, गालवान वैली में, पैंगोंगसो में, गोगरा में, हॉट स्प्रिंग्स में 60,000 से अधिक सोल्जर्स इस वक्त भी डिप्लॉयड हैं। और ऐसे ही नहीं, एडवांस्ड वेपनरी के साथ एक दूसरे के आमने सामने बैठे हुए हैं। 4 राउंड हो चुका है disengagement का, उसके बावजूद भी नतीजा नहीं निकल रहा है। इसके सिवा दीपसांग में, दीपसांग प्लेन्स ये रहा जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, दीपसांग में डीबीओ सेक्टर है ये पूरा का पूरा, तो उसमें दीपसांग प्लेन्स में, वैसे ही डेमचौक सेक्टर में ये वाला रीजन हो गया Demchok sector, this is Demchok sector. तो इन रीजन में तो अभी भी अगर आप देखें तो नेगोशिएटिंग टेबल पर बातचीत चल ही रही है। तो इस प्रकार से eastern Ladakh पूरा का पूरा बॉयल पे है और China कहता है सब बढ़िया है जी, कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना, all is well, don't worry, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये रियलिटी से बहुत दूर है। इंडिया कह रहा है ऐसा नहीं है, बहुत सारी दिक्कत है। तो China यहाँ पे क्यों ऐसा कर रहा है, ये डाइवर्जेंस हमें क्यों देखने मिल रहा है? दोस्तों China और इंडिया के बीच में अभी recently eighteenth round of corps commander level meeting हुई है और उसके बाद चाइनीज एक्सपर्ट्स ने मंडे को बताया कि जो बॉर्डर इशू है वो अगर आप देखें तो standoff से, जो अब तक standoff था, आमना सामना था, उससे हटके नॉर्मलाइज्ड मैनेजमेंट की तरफ जा रहा है। यानी अब दोनों कोई बैठ के नॉर्मल तरीके से मैनेज कर ले रहे हैं, यानी चीजें नॉर्मल हो गई, ठंडी हो गई, nothing to worry, everything is cool, everything is fine, ये मैसेज वो देना चाह रहे हैं। पर दोस्तों this is again far away from the truth, सच्चाई से बहुत दूर है। तो इसके पीछे क्या कारण है? दोस्तों China चाहता है इंडियन बॉर्डर को हमेशा डिस्टर्ब रखना। क्यों ऐसा चाहता है आपको अभी बताता हूं। दोस्तों अगर इंडिया बॉर्डर डिस्टर्ब्ड रहता है तो China के लिए मल्टीपल पर्पसेस सॉल्व करता है। पहला क्या होता है कि india china के साथ लैंड बॉर्डर पे इंगेज्ड है। China को दोस्तों लैंड बॉर्डर पे कोई खास समस्या नहीं है इंडिया से। China चाहता है कि इंडिया ओशन में, इंडियन ओशन में मजबूत ना हो जाए। अगर इंडिया इंडियन ओशन में मजबूत हो गया तो China के लिए कई चोक पॉइंट्स को हम कंट्रोल कर पाएंगे, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो मलक्का है। आप सभी जानते हैं China का मलक्का डिलेमा जिसे कहते हैं, तो ये तो उसके लिए दुखती नस है। इसके सिवा बाकी भी है, पर्शियन गल्फ भी है, बाब अल मंडेब भी है, बट इससे ज्यादा डेंजरस China के लिए और कुछ नहीं है। और इंडिया दोस्तों अगर China इंडिया को फ्री कर दे कि हाँ चलो सारा बॉर्डर डिस्प्यूट सॉल्व हो गया, हम दोनों खुश रहेंगे, अलग अगल बगल में बैठ के अच्छे से दोनों ग्रो करेंगे, अगर ये बात हो गई तो इंडिया जो भी डिफेंस एक्सपेंडिचर करेगा वो नेवी को मजबूत करने में करेगा, क्योंकि India already in terms of air force, in terms of defence force, in terms of military, दोनों में ही अगर आप देखें तो आर्मी में, एयरफोर्स में पाकिस्तान से काफी ज्यादा सुपीरियॉरिटी हमें हासिल हो चुकी है। तो हमें कोई दिक्कत ऐसा सच है नहीं। पाकिस्तान को मैनेज करने के लिए अब हम आर्मी एयरफोर्स में खर्चा नहीं करेंगे, अब हम चाहेंगे हमारी ब्लू वाटर नेवी हो, इंडियन ओशन में हमारा डोमिनेंस हो, और वो China अच्छे से जानता है उसके लिए हानिकारक है। तो वो इसीलिए कह रहा है कि इंडिया को यहाँ पे हमेशा पिन करते रहो, इंडिया को यहाँ पे हमेशा से इसको उबाल पे रखो इस बॉर्डर को, ताकि इंडिया एक्सपेंडिचर करता रहे इसी रीजन के लिए, instead of going for creating more naval carriers, nuclear submarines. हम क्या करें, हम रफाल खरीदें, हम वो S four hundred missile systems खरीदें, हम उन सब पे खर्चा करें जो कि कहीं ना कहीं लैंड बॉर्डर पर फोकस करता है।
नंबर टू, अगर आप देखें तो इससे इंडिया का डिफेंस एक्सपेंडिचर भी बढ़ रहा है और इस वजह से हम वो पैसे जो डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर्स पर करते, जिससे क्या होता कि अभी हम डेमोग्राफिक विंडो के थ्रू गुजर रहे हैं, तो इस वक्त हमारे लिए लोग ही हमारे कैपिटल हैं। आप जितने ज्यादा स्किल्ड होंगे, हम जितने ज्यादा स्किल्ड होंगे, उतना बेहतर हमारा देश प्रोग्रेस करेगा। जितना बेहतर अभी जो पीढ़ी आ रही है वो स्किल्ड होगी, उतना ज्यादा जितना अच्छा उनका हेल्थ होगा, जितना अच्छा उनका एजुकेशन होगा, दस साल बाद वो उतने अच्छे वर्कफोर्स में कंट्रीब्यूटर होंगे। तो China अच्छे से चाहता है कि हम उस तरफ ज्यादा फोकस ना करें, इंडिया को यहाँ पे उबाल पे रखो सो दैट इंडिया का डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ता रहे, सो दैट इंडिया तेजी से ग्रो ना करे, because China knows very well, दुनिया जानती है China को अगर कोई पछाड़ेगा तो वो इंडिया है। यूएस विद 300 मिलियन पॉपुलेशन बहुत ज्यादा नहीं कुछ कर पाएगा, वो ऑलरेडी उसकी इकोनॉमी स्टैग्नेशन की ओर जा चुकी है। तो it can only be a growing economy जो कि पॉपुलेशन में भी China को टक्कर दे, तो दैट इज इंडिया। तो वो अच्छे से चाहता है इस प्रकार से इंडिया को यहाँ पे चोक्ड रखना चाहता है। इसके सिवा दोस्तों ये कहीं ना कहीं China के लिए एक बेनिफिट भी क्रिएट करता है। पाकिस्तान जो कि अगर आप देखें तो in terms of power structure बहुत कमजोर है, इंडिया के साथ सेम स्टैंडिंग पे नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी जब वो india china बॉर्डर को ओपन रखता है, China उसको उबाल पे रखता है, तो इंडिया पाकिस्तान को अकेले में नहीं देखता है, रादर टू फ्रंट वॉर के टर्म्स में देखता है पाकिस्तान China, जिसमें साथ आते हैं। आजकल ढाई front war, two and half front warfare जिसके टर्म्स में जिसको बुला जा रहा है, आधा फ्रंट और इंटरनल सिक्योरिटी के इश्यूज को भी ऐड कर दिया गया है। तो इसी में अगर आप देखें तो पाकिस्तान इंडिया को बैलेंस कर पा रहा है क्योंकि China का सपोर्ट है, China भी पिक करता रहता है इंडिया को उसके बॉर्डर पे। तो यहां पे आपको बताना चाहूंगा कि जब उन्नीस सौ बासठ में india china वॉर हुआ था तो इंडिया यूएस से एश्योरेंस लिया था कि पाकिस्तान इंश्योर कीजिएगा जब हम China से लड़ रहे हैं तो पाकिस्तान अपना बॉर्डर ना खोले और हमें तंग ना करे। लाइकवाइज जब 1971 वॉर हुआ था इंडिया पाकिस्तान के बीच में, तब इंडिया सोवियत यूनियन के पास गया था, कुछ ऐसी की फ्रेंडशिप ट्रीटी कर लेते हैं तो इससे क्या होगा कि China एटलीस्ट बॉर्डर पे ज्यादा शरारत ना करे। थोड़ी शरारत उसने तब भी की थी, लेकिन सोवियत यूनियन ने कुछ हद तक उसको चेक पे तब भी रखा था। तो इस तरीके से दोस्तों China के लिए मल्टीपल पर्पसेस सॉल्व करता है। इस वजह से आप देखेंगे ये जो दो अलग-अलग विपरी-, विपरीत कहानियां हमें सुनने मिलती हैं, China के तरफ से अलग बात, इंडिया के तरफ से अलग बात, तो China चाहता है इसको नॉर्मलाइज कर देना कि इंडिया के साथ क्या हो, ट्रेड वगैरह चलता रहे, बाकी ब्रिक्स पे हमारी मीटिंग भी अच्छी चलती रहे, सब कुछ होता रहे। At the same time, at the same time India के बॉर्डर्स को भी हम ऐसे ही उबाल पे रखें और इसी को नया नॉर्मल बना दें।
तो China तब से यही चाह रहा है कि this is the new normal, India accept कर ले कि हमारा फोर, हमारे फोर्सेस बॉर्डर पे खड़े हैं और साथ साथ ट्रेड भी चल रहा है, दोनों देश मिल रहे हैं, दोनों के प्रदेश के प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट मिलते हैं, गले लगाते हैं और उधर पे फौज भी फ्रंट पे खड़ी है बंदूक ताने। तो this should be the new normal. India कह रहा है हम ये न्यू नॉर्मल तो नहीं होने देंगे। तो अब हमारे रिश्ते, इसलिए इंडिया धमकी दे रहा है कि हमारे रिश्ते बाकी एस्पेक्ट्स में असर उन पर पड़ेगा अगर ये नॉर्मल बनता है तो। तो इंडिया यही मैसेज क्लियर करना चाह रहा है। तो I hope picture speaks thousand words जो मैंने कहा था उसमें क्या है वो थाउजेंड वर्ड, अब आपने अच्छे से आप उसको समझ पाए होंगे और आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों pathfinder बैच है, 30 अप्रैल तक ही आपको सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में कोर्स मिल रहा है, उसके बाद दाम बढ़ जाएगा और आप मिस कर जाएंगे। तो आप या आपके दोस्त यूपीएससी, स्टेट पीएससी, अन्य एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो इस कम कीमत पर इस क्वालिटी का कोर्स पूरे भारत में और कहीं नहीं मिलेगा। जल्दी से जाएं, प्रीलिम्स, मेंस, Interview तीनों की कवरेज हम करवा रहे हैं, एंड टू एंड कवरेज है, हैंड होल्डिंग गाइडेंस मेंटरशिप भी दे रहे हैं, साथ साथ prelims test series, mains test series दे रहे हैं। आपको और कुछ नहीं चाहिए, यही चाहिए, बस यही चाहिए। तो जल्दी से जाएं, जाके सब्सक्राइब करें। साथ साथ समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक मिलेगा, इसका भी लिंक नीचे description box and pinned comment में मिलेगा। तो जल्दी से जाएं, जाके एनरोल कर लें और सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत आकर्षक कीमत पर बस अभी उपलब्ध है।